नमस्कार, City Post live के इस खास पेशकश में आपका स्वागत है। मैं हूं श्रीकांत प्रत्युष। आपके लिए राजनीतिक गलियारे से खबर है। बिहार में तो पता ही है आपको कि उपेन्द्र कुशवाहा छाए हुए हैं, हर जगह उन्हीं की चर्चा हो रही है। ऐसे में उनसे जुड़ी हर खबर आप तक हम पहुंचा रहे हैं। केंद्रीय मंत्री उपेन्द्र कुशवाहा गुरुवार को पटना से दिल्ली ये कहकर निकले थे कि दिल्ली जा रहे हैं, अमित शाह से मिलने का प्रयास करेंगे, लेकिन अमित शाह इस बार भी उनसे नहीं मिले। चुनावी व्यस्तता का हवाला देकर उपेन्द्र कुशवाहा को टरका दिया अमित शाह ने। पहले अमित शाह कुशवाहा को खोज रहे थे तो उपेन्द्र कुशवाहा पटना में पैतरा दे रहे थे। अब जब उपेन्द्र कुशवाहा अमित शाह से मिलना चाहते हैं तो अमित शाह के पास टाइम ही नहीं है। शुक्रवार को उनकी पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव नागमणि ने यहां तक धमकी दे डाली थी कि अगर दो दिनों में फैसला नहीं हुआ तो शनिवार को आज पटना में होने वाली पार्टी की राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक में उनके नेता उपेन्द्र कुशवाहा बम फोड़ देंगे। लेकिन अमित शाह कुशवाहा से जब नहीं मिले तो फटने से पहले ही उपेन्द्र कुशवाहा फ्यूज दिखने लगे हैं। उन्होंने कहा कि आज नहीं मिल पाए तो क्या हुआ, मिलने का समय मांगा है। उन्होंने आगे कहा कि अगर अमित शाह के साथ बात नहीं बनी तो प्रधानमंत्री से मिलेंगे। सवाल ये उठता है कि जब अमित शाह उनकी नहीं सुन रहे हैं तो प्रधानमंत्री उनकी कितनी सुनेंगे। जाहिर है कि कुशवाहा ने सीट शेयरिंग को लेकर जो प्रेशर पॉलिटिक्स शुरू किया है उसके चक्रव्यूह में वो खुद फंसते दिख रहे हैं। कुशवाहा महागठबंधन में जाने की धमकी देकर बीजेपी पर दबाव बनाने की कोशिश में जुटे हैं, लेकिन सच ये है कि उन्हें अभी तक आरजेडी की तरफ से कोई आश्वासन मिला ही नहीं है। जब उन्हें एनडीए से बाहर कर दिए जाने की खबर आई है तब से तेजस्वी यादव ने चुप्पी साध ली है। एक बार भी खुद नहीं कहा कि चिंता मत करिए कुशवाहा जी, हम आपके साथ खड़े हैं। देखिए, आज कार्यकारिणी की बैठक चल रही है, उसमें राष्ट्रीय प्रवक्ता माधव आनंद भी आए हुए हैं और माधव आनंद ने फिर से एक बार बीजेपी को धमकाया है। उन्होंने कहा कि अगर बीजेपी तुरंत फैसला नहीं लेती है और उपेन्द्र कुशवाहा को नज़रअंदाज करना नहीं छोड़ती है तो आज की बैठक में बहुत बड़ा फैसला हो सकता है। ये बड़ा फैसला हो सकता है कि उपेन्द्र कुशवाहा मंत्री पद से इस्तीफा भी दे सकते हैं। उन्होंने कहा कि महागठबंधन की तरफ से जिस तरह से उनका स्वागत किया जा रहा है, महागठबंधन के नेता जीतन राम मांझी, भाई वीरेंद्र जिस तरह से कह रहे हैं कि उनको लेने के लिए हर कुर्बानी देने को तैयार हैं, इसके उलट हो रहा है एनडीए में। उपेन्द्र कुशवाहा सबसे जनाधार वाले नेता हैं, उनको कोई पूछ नहीं रहा है। नीतीश कुमार के पास कोई वोट नहीं है, उनको ज़्यादा अहमियत दी जा रही है। भाई एनडीए का मतलब तो लग रहा है कि बिहार में केवल jdu bjp है, जबकि इसमें हैं चार दल।
मैं आप लोग को बता दूं, एनडीए में ऑल is well नहीं है। निश्चित रूप से एनडीए को इसका नुकसान होना होना होगा।
एनडीए में ऑल is well नहीं है, महागठबंधन से कितने सीटों का ऑफर है?
देखिए, जहां तक rashtriya lok samta party की बात है, rashtriya lok samta party को तमाम अन्य जगह से भी जो ऑफर आ रहा है, ये सब आप लोग को भी पता है, मीडिया के माध्यम से हम लोग को भी पता चल रहा है। और जिस तरह महागठबंधन ने हम लोग की रेड कार्पेट बिछाने का काम किया है, जिस तरह कल जीतन राम मांझी का स्टेटमेंट आया था कि हम लोग हर कुर्बानी देने के लिए तैयार हैं, काश अगर उसी तरह की कुर्बानी जेडीयू और बीजेपी करती तो आज एनडीए की ऐसी नौबत नहीं रहती।
अगर कोई परिस्थिति नहीं बनेगी, यह इसके लिए आदरणीय उपेन्द्र कुशवाहा जी अधिकृत हैं और पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं। पूरे पार्टी के नेताओं ने इनको अधिकृत किया है कि आप अमित शाह से जाकर, मैं चाहता हूं कि अब निश्चित रूप से हम लोगों का जो गठबंधन है वो बरकरार रहे और संपूर्ण rlsp पार्टी जो है तो एनडीए गठबंधन में रहे, मैं यही चाहता हूँ।
तो आज भी धमकाया, लेकिन इस मामले की गंभीरता को समझिए। दरअसल महागठबंधन में जाने का डर दिखाकर कुशवाहा बीजेपी पर प्रेशर पॉलिटिक्स के तहत दबाव बनाकर तीन बातें मनवाना चाहते हैं। पहला, वे किसी तरह से कम से कम तीन सीटों की व्यवस्था करना चाहते हैं ताकि उनका मान सम्मान बना रहे। पिछली बार भी तीन सीटों पर लड़े थे और तीनों पर जीते भी थे। दूसरी, नीतीश कुमार की जगह वो खुद को बिहार का सीएम उम्मीदवार घोषित करवाना चाहते हैं, जो फिलहाल दिख नहीं रहा है। अब सवाल ये उठता है कि क्या बीजेपी उनकी तीनों मांगे मानेगी? कुशवाहा का कहना है कि 2014 के मुकाबले उनकी ताकत बढ़ी है, इसलिए ज़्यादा सीट उनको मिलनी चाहिए। दूसरा, उनका कहना है कि जब नीतीश कुमार पीएम मोदी के नाम पर बीजेपी से अलग हो गए थे तब मुश्किल परिस्थितियों में उन्होंने बीजेपी का साथ दिया था। और तीसरा ये कि नीतीश कुमार से ज़्यादा उनकी बिरादरी का वोट है, इसलिए बीजेपी उन्हें अपना अगला मुख्यमंत्री का चेहरा बनाए। लेकिन बीजेपी नेताओं का कहना कुछ और है। उनका कहना है कि जिस ताकत बढ़ने की बात कुशवाहा कर रहे हैं वो दावा 2015 के विधानसभा चुनाव में तो टिक नहीं पाया। उसके बाद हुए तमाम उपचुनावों में भी कोई यानी कुशवाहा का वोट बीजेपी को नहीं दिला पाए। तीसरा, वो लालू यादव के द्वारा आखिरी समय में ठेंगा दिखा दिए जाने के बाद बीजेपी के पास आए थे, यानी संकट में साथ देने का उनका दावा भी बीजेपी कमजोर मान रही है। दूसरी तरफ नीतीश कुमार जो भले बीजेपी के चहेते नहीं हैं, लेकिन उनसे बड़ा चेहरा बीजेपी के पास है नहीं। जाहिर है नीतीश कुमार बीजेपी के चहेते नहीं हैं, लेकिन वो बीजेपी की सबसे बड़ी मजबूरी जरूर हैं। बगैर उनके बीजेपी का सत्ता में आना बिहार में नामुमकिन दिख रहा है। पिछले चुनाव में यह बीजेपी देख चुकी है, जब उपेन्द्र कुशवाहा बीजेपी के साथ थे फिर भी बीजेपी सरकार बनाने की स्थिति में नहीं आ पाई। जाहिर है बीजेपी की चुनावी नैया नीतीश कुमार के चेहरे की बदौलत ही पार होनी है और बीजेपी बखूबी समझती है। ऐसे में जब खुद नीतीश कुमार ने लालू यादव से नाता तोड़कर बीजेपी की सरपरस्ती स्वीकार कर ली है, भला बीजेपी उन्हें खुद छोड़ देने की भूल क्यों करेगी? इसमें कोई शक की गुंजाइश नहीं कि अगर उपेन्द्र कुशवाहा नीतीश कुमार की जगह लेने यानी उनकी कमी की भरपाई कर पाने में समर्थ होते तो बिन मांगे बीजेपी उन्हें सीएम की कुर्सी दे देती। लेकिन सच्चाई यही है कि आज की तारीख में बिहार की राजनीति में कुशवाहा का नीतीश कुमार के मुकाबले बहुत कद छोटा है या उनके मुकाबले कद छोटा है और उनकी पार्टी नीतीश कुमार की पार्टी के मुकाबले बहुत छोटी है, कमजोर है।
कहाँ नीतीश कुमार के पास 80 विधायक हैं और उपेन्द्र कुशवाहा के पास दो विधायक हैं और वो भी नीतीश कुमार के साथ जाने को बेताब हैं। आज की राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक में भी वो शामिल नहीं हुए। जाहिर है वो जेडीयू के साथ जा रहे हैं। उनके एकमात्र बचे सांसद रामकुमार शर्मा भी उनका साथ कभी भी छोड़ सकते हैं। जाहिर है उपेन्द्र कुशवाहा के लिए सबसे बड़ी चुनौती अपनी पार्टी को टूट से बचाने की है। वैसे स्थिति ये है कि वो एनडीए में रहें या महागठबंधन में जाएं, दोनों स्थिति में उनकी पार्टी में टूट तय है। उनकी ये हताशा कल दिल्ली में दिए गए उनके बयान से भी झलकती है। उन्होंने कहा कि नीतीश कुमार के पास बहुमत है, लेकिन उनकी पार्टी के विधायकों को तोड़ने की कोशिश कर रहे हैं। आज भी दिल्ली से पटना आए कार्यकारिणी की बैठक में तो यही बात दोहराई कि नीतीश कुमार उनको बर्बाद करना चाहते हैं, उनकी पार्टी को बर्बाद करना चाहते हैं, उनके विधायकों को मंत्री पद का लालच देकर तोड़ रहे हैं। उनके इस बयान से साफ है कि उनकी पार्टी के लोग भी उनके साथ खड़े नहीं हैं। अब सवाल उठता है कि महागठबंधन में शामिल होने और ज़्यादा सीट और सम्मान देने के खुले ऑफर के बावजूद वे कोई निर्णय क्यों नहीं ले पा रहे हैं। सच पहले ही हम बता चुके हैं कि महागठबंधन के नेता तेजस्वी यादव भी उनके लिए हाथ में माला लेकर इंतजार नहीं कर रहे हैं। वो उन्हें एक मजबूत नेता के रूप में महागठबंधन में नहीं लेना चाहते हैं, बल्कि चाहते हैं कि वो मजबूर होकर महागठबंधन में आएँ ताकि आरजेडी की शर्तों पर आरजेडी के साथ बने रहें। दरअसल अपने प्रेशर प्रेशर पॉलिटिक्स के चक्रव्यूह में कुशवाहा ऐसे फंसे हैं कि माया मिली न राम वाली स्थिति पैदा हो गई है। उन्हें ये बखूबी मालूम है कि विपक्ष की तमाम गोलबंदी और एंटी इनकम्बेंसी के बावजूद इस बार के चुनाव में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को सत्ता से बेदखल करना बहुत ही मुश्किल है। दूसरी ओर बिहार में उनकी पार्टी ही बिखराव के कगार पर खड़ी है। जाहिर है वो बीच मझधार में फंसे हैं। अगर एनडीए से अलग हुए तो केंद्र की सत्ता से हाथ धो बैठेंगे और महागठबंधन में गए तो पार्टी के जो दो विधायक और एक सांसद हैं और पार्टी के बचे खुचे भगवान कुशवाहा सरीखे जो बड़े नेता हैं वो भी पार्टी से निकल जाएंगे। हालांकि इस संकट की घड़ी में जहानाबाद सांसद अरुण कुमार उनके साथ खड़े दिख रहे हैं, लेकिन ये मझधार में एक तिनका के समान ही है जो लगता है कि पार लगा देगा, लेकिन वो पार लगा नहीं पाता है। तिनका तो तिनका होता है। आज शनिवार को पटना में कुशवाहा की पार्टी की राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक चल रही है। देखिए कि इसमें क्या बड़ा फैसला होता है। जहां तक मेरा अनुभव है इसमें कोई बड़ा फैसला नहीं होगा। जब तक आरजेडी के साथ सब कुछ फाइनल नहीं हो जाता है, कुशवाहा कोई बड़ा फैसला लेने की स्थिति में नहीं है। इसलिए अभी वो एनडीए में होने और अमित शाह के साथ बातचीत करने की बात करेंगे और प्रधानमंत्री से मिलने की बात कहकर टाइम पास करेंगे ताकि इस बीच आरजेडी के साथ जो कुछ भी होना है फाइनल हो जाए, तय हो जाए। जो भी लेटेस्ट खबरें आएगी हम आपके साथ शेयर करेंगे। आपको हमारी ये खबर अच्छा लगे तो इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए। आपका सहयोग समर्थन लगातार मिल रहा है, उसके लिए बहुत बहुत आभार। नमस्कार।